हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि ssc stenographer का जो एग्ज़ाम है वो 11 नवंबर को होने वाला है, ठीक है। यानी आज से लगभग आप 10 दिन मान के चल सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास 10 दिन का समय है और इन 10 दिन में हम क्या strategy बनाएं, क्या strategy बना करके पढ़े ताकि हमारा जो एग्ज़ाम में स्कोर है वो बहुत अच्छा हो जाए। तो इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर, इसी बात पर हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है ना। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे बोलूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इससे रिलेटेड या स्टडी से रिलेटेड आपकी जो वीडियोस है मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा, ठीक है ना। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप सब जानते हैं तीन सब्जेक्ट आते हैं इसमें, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि अभी आपको करना ये है कि आपको ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें अब नोट नहीं करनी है, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा चीज़ें आपको नोट्स नहीं बनाने हैं, आगे की चीज़ें ज़्यादा नहीं पढ़नी है, ठीक है। जो चीज़ आप के आगे आ रही है पढ़ते हुए या टेस्ट लगाते हुए आप उसको सीख सकते हो, लेकिन अब जो है, अब अगर आप शुरू से पढ़ने लग जाओ, किसी चीज़ को क्लास ले रहे हो, वो चीज़ें आपको नहीं करनी। अब करना ये है क्योंकि अब 10 दिन का टाइम है, क्लास लेने का समय आपका नहीं है। हाँ, रिवीजन के लिए आप पढ़ सकते हो, क्लास ले सकते हो रिवाइज रिवीजन के लिए, ठीक है, वो अलग चीज़ है। लेकिन आपको पढ़ने के लिए या नोट्स बनाने के लिए आपको क्लास नहीं लेनी है। चलिए, और कौन सी क्लास लेनी है मैं आपको वो सारी बातें बताऊंगा अभी आगे। तो सबसे पहले हम इंग्लिश की बात करते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश के बारे में हम यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं। देखिए, इंग्लिश 100 नंबर की आती है, सबको पता है। तो सबसे पहले हम जो ज़्यादा वेटेज है जिस चीज़ का उस पर फोकस करना है, उसका अच्छे से रिवाइज करना है। तो सबसे पहले इंग्लिश में हो जाएगा आपका वॉइस, क्या हो जाएगा, वॉइस प्लस आपका नरेशन। तो वॉइस और नरेशन को आपको अच्छे से रिवाइज करना है, ठीक है। 20 नंबर यहाँ से आपको मिलेंगे और 20 में से 20 लेकर के आने हैं, इस तरीके से आपको ये रिवीजन करना है, ठीक है। और डेली आपको इसके लगभग 10-10 क्वेश्चन लगाने हैं एग्जाम तक। तो 20 क्वेश्चन आप डेली लगाओ, ठीक है, ताकि आपका जो यहाँ से एक भी नंबर ना कटे। तो वॉइस और नरेशन को आप डेली से रिवाइज भी करना है और डेली आपको जो है क्वेश्चंस भी लगाने हैं। उसके बाद आता है आपका ग्रामर का अदर सेक्शन। तो जैसे आपका नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, एडजेक्टिव हो गया, एडवर्ब हो गया, ये सारे चैप्टर आपके आपको पढ़ने हैं और लगभग एक दिन में आपको दो चैप्टर रिवाइज करना है। एक दिन में आपको दो चैप्टर रिवाइज करने हैं और दोनों चैप्टर के आपको 50-50 क्वेश्चन, 50-50 क्वेश्चन जो है आपको लगाने हैं। और ये ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं है, कम से कम आपको 10 घंटे की स्टडी करनी है और इंग्लिश को लगभग आपको कितना 4 घंटे का टाइम आपको देना पड़ेगा। कम से कम 4 घंटे आपको इंग्लिश को देना पड़ेगा। और ग्रामर में मैंने आपको बताया है कि दो चैप्टर आप पढ़िए, रिवाइज करिए, रिवीजन करना है, ईजिली एक घंटे में एक चैप्टर आप कर लोगे, ठीक है। और 50-50 क्वेश्चन आपको लगाने हैं, आप बुक से लगाओ, कहीं से भी लगाओ, आपको चैप्टर वाइज 50-50 क्वेश्चन लगाने हैं हर चैप्टर के। तो इस तरीके से आपको ग्रामर के सारे चैप्टर कर लेने हैं। और लगभग ग्रामर का जो पार्ट है वो लगभग 45 आपके जो है मार्क्स कवर करता है ग्रामर का पार्ट, ठीक है ना। तो ईजिली यहाँ से आप 10 दिन में कवर कर लोगे। वॉइस और नरेशन डेली करने हैं, बाकी दो चैप्टर एक दिन में दो चैप्टर आप, आपको यहाँ से लगाने हैं, प्लस क्वेश्चन के साथ 50-50 क्वेश्चन के साथ, ठीक है। इस तरीके से आपको करना ही करना है। अब बात आती है भैया वोकैब पर। तो वोकैब को आपको अब देखिए, जो आपने पहले सबसे पहले आप उसको रिवाइज करोगे जो आपने याद की हुई है, ठीक है, जो आपने याद कर रखी है, जो आपने पढ़ी हुई है, उसको रिवाइज करो सबसे पहले, ठीक है। और प्लस जो थोड़े बहुत आपको वर्ड्स मिल रहे हैं एक्स्ट्रा, आप उसको भी याद कर, कर सकते हो। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपने याद की हुई है उसको रिवीजन करो, उसका रिवाइज करो, ठीक है ना। और प्लस उसमें कुछ वर्ड्स ऐड भी कर सकते हो अगर आप कर सकते हो तो, ठीक है। उसके बाद आपको कॉम्प्रिहेंशन, तो कॉम्प्रिहेंशन में आपको कुछ नहीं करना, केवल और केवल आपको क्या करना है, डेली दो पैसेज पढ़ो, कम से कम दो पैसेज आपको पढ़ने हैं और एक क्लोज टेस्ट आप डेली लगाओ, ठीक है ना। इस तरीके से आपको चार घंटे यहाँ पर, चार घंटे क्या करना है, इंग्लिश को देने हैं। इस तरीके से आपका पूरा जो है मैंने आपको बता दिया है कि भैया ग्रामर के लगभग दो चैप्टर एक दिन में करने हैं, प्लस पचास क्वेश्चन करने हैं, वॉइस और नरेशन आपको डेली करना है, ठीक है, बीस बीस क्वेश्चन, और सॉरी दस दस क्वेश्चन करने हैं इनके डेली, ओके। और बाकी वोकैब को आप पढ़िए, ठीक है, आधा घंटा एक घंटा इसको दीजिए। और यहाँ पर कॉम्प्रिहेंशन में आपको डेली जो है दो पैसेज करने हैं और एक क्लोज टेस्ट। तो ये चार घंटे का आपका टाइम टेबल है इंग्लिश का, इस तरीके से आपको करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और कोई भी डाउट है तो आप जो है आ, कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर मेरा ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर भी कोई भी डाउट है आपका तो आराम से पूछ सकते हो, पता कर सकते हो, ठीक है। Nine double five double seven six zero six eight five, WhatsApp पे आप कुछ भी पूछ सकते हो स्टडी से रिलेटेड रिलेटेड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है आपका जीएस का। अब हम बात करते हैं जीएस में। देखिए जीएस में एक मिनट, तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं भैया जीएस की। तो जीएस में क्या करना है, सबसे पहले देखिए जीएस में सबसे पहले आपको स्टैटिक जीके रिवाइज करना है, सबसे पहले स्टैटिक जीके रिवाइज करना है। फिर उसके बाद आपको साइंस, क्या करना है भैया, साइंस को रिवाइज करना है। उसके बाद करंट अफेयर। तो ये जो तीन टॉपिक है आपको इनको अच्छे से पढ़ना है <clears throat> और जीएस को लगभग तीन घंटे का आपको टाइम देना है। <coughs> सॉरी, और इतना टाइम आपको देना ही पड़ेगा अगर आप सीरियस कैंडिडेट हो तो, ठीक है। स्टैटिक जीके, साइंस और करंट भैया 20 से लेकर के 25 क्वेश्चन तक आते हैं यहाँ से, 20 से लेकर के 25, ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम नहीं होंगे, ठीक है। तो अच्छे से आप इन इन टॉपिक को अच्छे से मजबूत करके पढ़ करके जाना, ठीक है। फिर उसके साथ साथ आपको बाद में क्या करना है, आपको हिस्ट्री, जैसे ही आपको टाइम मिले हिस्ट्री और प्लस पॉलिटी, बस इतना आप करके चले जाइए, बस इतना आप करके चले जाइए जीएस में, आप आराम से 25 क्वेश्चन के आसपास तक कर दोगे, ठीक है। इतना इसको कर लोगे अगर आपने ये अच्छे से पढ़ करके गए तो। और अगर आपने बाकी चीज़ें को आप स्किप भी कर सकते हो, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। जियोग्राफी में थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप देख सकते हो, ठीक है ना। और इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन भी वैसे आते हैं, लेकिन अगर पहले आप सबसे पहले आपको ये चीज़ें फोकस करके पढ़नी है, ठीक है ना। इतनी चीज़ें आपको पढ़ करके जानी है, तीन घंटे आपको डेली देना है भैया। तो स्टैटिक जीके कवर करो, रिवाइज करो अच्छे से, साइंस करो, करंट अफेयर करो, ठीक है। और हाँ, करंट अफेयर में आपको क्या करना है, करंट अफेयर में आपको देखिए आप आपने नोट्स वगैरह बना रखे हैं तो अच्छी बात है, लेकिन आपने कुछ नहीं बना रखा करंट अफेयर में तो आपको <coughs> अब ये करना है कि आप लास्ट सिक्स मंथ की करके वीडियो यूट्यूब पे सर्च करें, या जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक की वीडियो आप सर्च करें, एक ही वीडियो आती है मैराथन क्लास, है ना, दो तीन घंटे की क्लास होगी, तो वो दो तीन वीडियोस आप देख लेना, दो से तीन वीडियो आप देख लेना, तो पूरे साल का वहाँ से आपको करंट अफेयर जो है कवर हो जाएगा, ठीक है। प्लस आपको क्या करना है, टॉपिक्स, करंट अफेयर के जो टॉपिक्स होते हैं, जैसे किस पोस्ट पर कौन सा मंत्री है, है ना, इस तरीके से, और किस स्टेट का राज्यपाल कौन है, या सूचकांक से रिलेटेड या अवार्ड से रिलेटेड, पुरस्कार से रिलेटेड, ये जो टॉपिक्स होते हैं खेल से रिलेटेड, ये सारे टॉपिक आपको अच्छे से रिवाइज कर जाने हैं करंट अफेयर में। तो इतना आपको करना है जीएस में, और बाकी सारी चीज़ें आपको साथ में करनी है जो मैंने आपको बताया है। और रीजनिंग में सबसे लास्ट में आते हैं भैया रीजनिंग पर। तो रीजनिंग में तो रीजनिंग में सबसे पहले आपको क्या करना है, डेली डेली भैया टेस्ट लगाना है। क्या करना है, डेली टेस्ट लगाना है, एक भी दिन स्किप नहीं होना चाहिए। रीजनिंग में आपको डेली टेस्ट लगाना है, डेली, ठीक है। तो टेस्ट लगाओ और फिर उसको एनालिसिस करो, और जो टॉपिक आपके कमज़ोर है, जिस टॉपिक में आपका नंबर कट रहा है, उस टॉपिक को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो उस टॉपिक को आपको पढ़ना है, प्लस उसका, उसके क्वेश्चंस आपको लगाने हैं, क्वेश्चन से प्रैक्टिस करनी है। जितने भी टॉपिक आप में कमज़ोर हो, आप उन टॉपिक को पढ़ो, उनके क्वेश्चन लगाओ, इस तरीके से आपको रीजनिंग में अच्छा स्कोर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अच्छे से आपको रीजनिंग की डेली प्रैक्टिस करनी है, प्लस टॉपिक वाइज भी आपको प्रैक्टिस करनी है। तो भैया 10 दिन है, 10 दिन में कम से कम 10 टेस्ट आपको लगाने हैं। यहाँ पर भी आप 2 से 3 घंटा आपको देना पड़ेगा। तो 2 से 3 घंटा इंग्लिश रीजनिंग को भी दो, ताकि आप 45 प्लस स्कोर कर सको रीजनिंग में। पिछली बार रीजनिंग ज़्यादा टफ I थी, लेकिन इस बार रीजनिंग टफ नहीं आएगी, लगभग उम्मीद है कि मॉडरेट लेवल की आपको देखने को मिलेगी। लेकिन इस बार इंग्लिश में थोड़ा सा जो है क्वेश्चन का वेटेज जो है बढ़ सकता है, मतलब क्वेश्चन थोड़े मॉडरेट लेवल के हो सकते हैं, क्योंकि पिछली बार बहुत ईजी आए थे। तो इस बार जो है आप अच्छे से पढ़ करके जाए एग्जाम देने। तो इस वीडियो में इतना ही था, और कैसी लगी ये वीडियो आप कमेंट करके बताएँ, और साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इससे रिलेटेड या स्टडी से रिलेटेड मैं वीडियोस जो आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा। अगली वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching this video.